हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel name Arewa Genius. दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय KVS ने अपने एग्जाम एग्जाम रिजल्ट्स अनाउंस कर दिए हैं रिटर्न, और कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट कर लिया है अपने नेक्स्ट राउंड इंटरव्यू राउंड के लिए। इंटरव्यू एक बहुत बड़ा मेजर इंपैक्ट छोड़ता है आपके सिलेक्शन को, वो आपके शॉर्टलिस्ट को सिलेक्शन में डाल भी सकता है, हटा भी सकता है। जो स्टूडेंट्स कट ऑफ पे हैं वो इंटरव्यू में अच्छा करके फाइनल सिलेक्शन भी ले सकते हैं, और जो स्टूडेंट्स बहुत ही तेज़ बन रहे कि हमने तो रिटर्न में बहुत अच्छा कर दिया, कमाल कर दिया, बट अगर वो इंटरव्यू में अच्छा नहीं कर पाएंगे तो फाइनल सिलेक्शन हो ही नहीं पाएगा। आप लोगों को इंटरव्यू को भी एज ए एग्जाम ट्रीट करना चाहिए, इसको भी एक सीरियस मानना चाहिए, और इसकी प्रिपरेशन भी आपको continuous four to five hours per day, two hours practice करनी चाहिए। जैसे हम मॉक की प्रैक्टिस करते हैं, हम मॉक टेस्ट देते हैं रिटर्न से पहले, ऐसे ही आपको इंटरव्यू की भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। इंटरव्यू के बारे में टिप्स गाइडेंस हम देंगे आपको, आने वाली और भी वीडियोस में देंगे, एक सीरीज रहेगा। इस वीडियो में हम हल्का सा चैप्टर वन के बारे में बात कर लेते हैं। आपका अपीयरेंस, आपका dress Code, आपका जो इंटरव्यू जो शेड्यूल किया गया है मई के महीने में शेड्यूल किया गया है, समर है, समर में आपका क्या ड्रेस रहना चाहिए, इस पे हम बात करेंगे। कुछ नोट्स आप लोगों के लिए रेडी किए हैं, थोड़े बता देते हैं। Dress Code, बॉयज़ को शर्ट पहननी है, शर्ट जो आपकी प्लेन होनी चाहिए, लाइट कलर होना चाहिए, ब्लू, वाइट। अवॉइड करना शादियों वाली black shirt, printed shirt, T shirt, ये सबको आप अवॉइड करना। ट्राउज़र, पैंट आप ब्लैक डाल सकते हो, ग्रे डाल सकते हो, डीप ब्लू डाल सकते हो। जीन्स वगैरह अवॉइड करना, वाइट वगैरह अवॉइड करना, आप पीटी शॉक्स, पीटी ड्रेस ना लगे आपकी, ये सबको आप अवॉइड करना। शूज़ आपके फॉर्मल होने चाहिए, ब्लैक होने चाहिए, स्पोर्ट्स शूज़ को अवॉइड करना, चप्पल, चप्पल, सैंडल्स, इन सबको भी आप अवॉइड करना, ये सब भी आप पहनकर मत जाना। टाई आपकी जो है प्लेन होनी चाहिए। मैं अपनी फ़ोटो आपको दिखा रहा हूँ, मैंने हाल ही में पिछली बार इंटेलिजेंस ब्यूरो का असिस्टेंट इंटेलिजेंस ऑफिसर का इंटरव्यू अटेंड किया था। आप देख सकते हैं मेरी टाई, मेरे सूट, मेरे शर्ट, ट्राउज़र का कलर, और टाई जो है, टाई की लेंथ इतनी मत रखना, इस लाइक पूरा लेंथ रखना उसको, और ऐसा ना लगे कि कुछ वेटर वाली टाई, कुछ हाफ, ऐसा कुछ हाफ, मतलब कंप्लीट रखना। टाई कुछ चमकीले कलर की मत पहनना, चमकीले कलर तो आपको अवॉइड करने हैं, शर्ट में भी, पैंट में भी, टाई में भी, सॉक्स में भी, ये सब तो आप अवॉइड करना ही करना, ठीक है दोस्तों। सॉक्स, माइकल जैक्सन मत बनना, वाइट कलर की सॉक्स मत पहनना, नहीं तो आप बैठेंगे तो आपका पैंट ऊपर की तरफ हो जाएगा, आपके सॉक्स अलग से चमकेंगे इंटरव्यूज को, आप समझ रहे हो। डार्क कलर ही डालना, ब्लू, ग्रे, ऐसा ही कलर, ठीक है।
रही बात हेयर कट की, सभी बॉयज़ एक proper neat and clean hair cut लेके जाएंगे। कोशिश करना सात दिन पहले, पाँच दिन पहले ले लें, क्योंकि आप एक दिन पहले करवा लेते हो, आपके बाल फिर वो खड़े वगैरह हो जाते हैं, वो साइड से वो सब वो अच्छा नहीं लगता। एटलीस्ट आप फाइव डेज सिक्स डेज पहले कर लें, ताकि वो जो हेयर कट है वो सेटल हो जाए। नेल नेल पॉलिश वगैरह तो नहीं लगाएंगे आप, इतना तो मैं आपसे उम्मीद करता हूँ। नेल कट होना चाहिए प्रॉपरली। बियर्ड कट, बियर्ड वगैरह रख के मत जाना। इंटरव्यू का एक प्रॉपर ड्रेस होता है, कोड होता है। बड़ी बड़ी दाढ़ी, मूछें, ये सब मूछें आप रख सकते हैं, मुस्टैच रख सकते हैं, बट एक वेल मेंटेन रखना जो भी आप रखो। आपकी अपीयरेंस बहुत ज़्यादा मैटर करती है इंटरव्यू में। मैं कुछ चीज़ें बता रहा हूँ, वो क्या अवॉइड करना। प्रिंटेड शर्ट आप अवॉइड कर देना, टी शर्ट आप अवॉइड कर देना, ठीक है। फैंसी वॉचेज, अगर आपने पास डिजिटल वॉच पहन रखा है, कोई फैंसी वॉच है, बड़ा स्टिकर, लोगो, ब्रेसलेट वगैरह, इन सबको आप अवॉइड करना। फैंसी ग्लासेस, ग्लासेस मत पहनना। एक फॉर्मल, मैं अपनी फ़ोटो दिखाया ना, मैंने कितने फॉर्मल ग्लासेस डाल रखे हैं, कुछ ऐसा रखना आप। कोई चेन वगैरह मत पहनना, लॉकेट वगैरह मत पहनना, कोई गोल्ड वोल्ड ऐसा आप कुछ कुछ show off point of view से नहीं पहनना। आप याद रखना, आप एक इंटरव्यू अटेंड करने जा रहे हैं, ओके, सो एक लगना चाहिए कि एक प्रॉपर एस्पायरेंट आए, एक फैकल्टी आई है। रिंग्स वगैरह अवॉइड करना। जो बेल्ट है, मैंने काफ़ी देखा है बेल्ट के लोगो होते हैं बहुत अजीब डाकू टाइप के पहन लेते हैं, वो खोपड़ी टाइप के, वो सब एकदम आप अवॉइड करना। आपको जितना सिंपल रख सकते हो उतना रखना है आपको। नीट एंड क्लीन शर्ट होनी चाहिए, आयरन क्लोथ्स ही पहनना आप। तो ये सब बेसिक्स हैं, ये आपके dress Code के रिगार्डिंग है। I hope आप इन सबको फॉलो करेंगे। रही बात टेक्निकल कैसे प्रिपेयर करना है, नॉन टेक कैसे प्रिपेयर करना है, आपको अपना इंट्रोडक्शन कैसे प्रिपेयर करना है, आपके सिटी के बारे में, आपके एजुकेशन के बारे में, डेमो क्लास के बारे में, डेमो टॉपिक के बारे में, उन सब की चर्चा भी की जाएगी आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में। तब तक के लिए आप इस चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार। Arewa Genius की तरफ से thank you दोस्तों।